हेलो स्टूडेंट, आपके अपने channel Vinay Sharma big B of physics में आपका स्वागत है। तो ऑल इंडिया का राउंड वन जब से हुआ है, इसके बाद सेकंड राउंड के लिए वैकेंसी सीट आई। इसके बाद से लगातार स्टूडेंट परेशान हैं कि आखिर कितने मार्क्स, कितनी ऑल इंडिया रैंक तक राउंड टू में मिल जाएगा। तो आज ये फाइनल फिगर जो है वो लेकर हम आए हैं। तो जिन भी स्टूडेंट ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे, जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है वो लाइक कर देंगे। इस वीडियो में आपको ये बताया जाएगा कि ऑल इंडिया की लास्ट सीट जो शायद नॉर्थ ईस्ट वगैरह की कोई सीट होगी, ऑल इंडिया से गवर्नमेंट कॉलेज की जो लास्ट सीट मिलेगी वो जनरल कैटेगरी के लिए, ओबीसी के लिए, एससी एसटी और ईडब्ल्यूएस के लिए कितने मार्क्स में मिलेगी। इसके बाद भी अगर आपका कोई डाउट रहेगा तो हमारे व्हाट्सअप नंबर पर भेज सकते हैं, लेकिन उसके पहले आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अगर आप कुछ पर्सनल कमेंट भी करते हैं तो भी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक जरूर कर दें। हमारे लाइव सेशन में इस पर डिटेल डिस्कशन होगा कि कितने मार्क्स में क्या मिल पाएगा। तो चलिए ये वीडियो जो बनाया है इसको अपन चलते हैं। तो सबसे पहले शुरू करते हैं जनरल कैटेगरी के लिए कि जनरल कैटेगरी में क्या कट ऑफ रहने वाला है राउंड टू का, जो बहुप्रतीक्षित बात है आप सबके लिए, बहुत जानना चाह रहे हैं। तो उस राज को हम खोलते हैं कि क्या cut off final second round में रहेगा ऑल इंडिया कोटा का। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये देखिए आप कि जनरल में जो है, जनरल में जो कट ऑफ जाने की संभावना लग रही है वो लग रही है 603, 603 वो मार्क्स रहने वाले हैं। 603 नंबर जनरल कैटेगरी में वो मार्क्स रहने वाले हैं जहां पर फाइनल कट ऑफ जा सकता है, जहां पर फाइनल कट ऑफ जा सकता है। जनरल में जो मानने वाला है नंबर वो आ रहा है 603, मतलब आपकी रैंक ए I R 18,600 से 605, 17,720 के बीच में है। तो कहीं ना कहीं आप राउंड टू में ऑल इंडिया कोटा से सेफ कंडीशन में हैं। इसके बाद ई डब्ल्यू एस की बात करें तो 600, 600 जो नंबर हैं, अगर आप 600 नंबर तक आपने पाए हैं, 20,171 आपकी ए I R है और 18,600, 603 में, तो ये एक रेंज होगी जहां पर कहीं ई डब्ल्यू एस का कटअप रुकेगा। तो जनरल के लिए 603 से 605, ई डब्ल्यू एस के लिए 600 से 603। अब अगली जो अपन बात कर रहे हैं वो बात कर रहे हैं ओबीसी कैटेगरी के लिए। तो ओबीसी कैटेगरी के लिए ये फिगर 599, बीस हज़ार छः सौ आठ ए I R अगर आपकी है और छः सौ दो उन्नीस हज़ार एक सौ संतावन के बीच में कहीं ओबीसी का कटअप जाने वाला है। चलिए तो अब एससी और एसटी की बात कर लेते हैं। एससी एसटी का कटअप क्या जाएगा? तो एससी के लिए जो एससी के लिए जो स्कोर बन रहा है, एससी के लिए जो स्कोर बन रहा है वो बन रहा है कहीं ना कहीं four nine five, four nine five से 505 के बीच में, 495 से 505 के बीच में आपकी एससी का कटअप रुकने वाला है। ऑल इंडिया राउंड टू का 91,192 से लेके 82,919 के बीच में कहीं एससी वालों को सीट मिल जाएगी, जो नॉर्थ ईस्ट की कोई सीट होनी चाहिए। एसटी के कटअप की बात करें तो 455 से 465 के बीच में एक लाख सत्ताईस हज़ार पाँच सौ तेरह वो अंतिम फिगर होगा जिसमें ऑल इंडिया कोटा से सीट मिलेगी किसी भी कैटेगरी में, और चार सौ पैंसठ एक लाख सत्रह हज़ार आठ सौ छत्तीस तक। ये तो मैंने आपको बता दिया है राउंड टू का कटअप। सबसे पहले हमारे चैनल ने डिस्क्लोज किया है। फर्स्ट राउंड के लिए भी हमने आपसे 617 के आसपास कहा था, 618 पे कटअप रुका है। तो आप समझ लें कि ये हमारा एक्सपेक्टेशन है। अब क्या कटअप रुकता है ये तो फाइनल जब रिजल्ट आ जाएगा तब पता चलेगा। एक बार ये आप देख लें, सारे इकट्ठे हम आपको दिखा देते हैं। और फिर भी अगर आपको कोई डाउट है तो आप हमारे चैनल पर, हमारे व्हाट्सअप नंबर पर भेज सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें कोई भी व्हाट्सअप करने से पहले। चलिए तो इसको कंप्लीट करते हैं। Thanks for watching, subscribe our channel.